हलो एवरीवान गुद मॉने एंड विलकम तो अंबिशिस बापा डॉट कॉम वी आंबाक वितार डेली करिंट अफेर्स विचली जानते हैं 13 नवेंबर के का इंट अफेर्स क्या है इसके अलावा आज की क्लास का पीडियेफ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा वहाँ से आपको उसे चेक आउट कर सकते हैं चलिए बढ़ते हैं आज के क्वेस्टिंस की ओर पहला सवाल इनमें से किस राजे के सीएम ने किसानों द्वारा सामना की जाने वाली सचाई की समस्याओं को दूर करने के लिए एक द्वी भाशी मुबाइल आप्लिकेशन जुसका नाम है सेचा समाधान लॉंच किया है पाज आप्शन से हैं हमारे पास चलिए आंसर इस डी ओरिस्टा हाली में ओरिस्टा के मुख्य मंत्री ने सेचा समाधान नाम का एक बाइलिंग्वल आप्लिकेशन लॉंच किया है जिसके तहर जो ओरिस्टा के किसान है उनकी इरिगेशन डिलेट प्रॉब्लम्स को अड्र समाधान नाम का एक बाइलिंग्वल मुबाइल आप्लिकेशन लॉंच किया है जिसके तहर वहां के जो किसान है उनकी इरिगेशन डिलेट प्रॉब्लम्स को अड्रेस किया जाएगा और इसके लिए अब उन्हें किसी भी सरकारी दफ्तर जाने के जरुरत नहीं है तो बाइ कोई भी सरकारी दफ्तर या फिर वाटर रिसोर्स डिपार्टमेंट जाने के जरुरत नहीं है उनके कोई भी ग्रीवियांस या फिर उनकी कोई भी शिकायत है अब वह इस अप्लिकेशन के माध्यम से अप्लोड कर सकते हैं यानि कि फोटोग्राफ और वीडियो वो क्लिक कर सकते हैं और उसके बद इस मोबाइल अप्लिकेशन पर अप्लोड कर सकते हैं और उनकी जो कंप्लेइन की जो स्टेटर से उनके अपडेट उन्हें टाइम टो टाइम SMS के माध्यम से बहुजे जाएंगे इसके अलावा इसके कई सारे और भी फाहिदे हैं इससे और इससा की जो किसान है वो डिजिटल हो जाएंगे और यह डिजिटाइजेशन के तरफ काफी बड़ा स्टेप रहेगा दूसरी यह बात है कि उनकी काफी जादा समय बचेगा और उन्हें सरकारी दफ्तर जाने की जरुवत नहीं पड़ीगी और तीसी और अच्छी बात इसमें यह है कि इससे ट्रांस्पेरेंसी रहेगी यानि उनके पास भी एक रिकॉर्ड रहेगा कि उनकी जो जो सिचाई रिलेटेट प्रॉब्लम है वो उन्होंने फोटोज और वीडियो के माध्यम से अप्लोड की है और उसके जो स्टेटस है यानि कि उस पर क्या काम चल रहा है इसके बा अधन किया जाएगा जो पर्टिकुलरी सिचाई रिलेटेट प्रॉब्लम्स को अड्रेस करेगी और उसे इमीडेटली उस पर काम किया जाएगा तो चलिए अब बाप करते हैं औरसा के बारे में औरसा के मुख्यमंत्री का नाम है नवीन पतनायक औरसा का क्यापितल है भु जी साटलाइट इन्टो औरविट पांच ओप्शन से हमारे पास चलिए आंसर इस इज चाइना ने दुनिया का पहना सिक्स जी उपग्र कक्षा में लॉंच किया है चलिए जानते हैं डीटेल्स तो जैसे कि में प्वेशन में ही पढ़ा है कि चीन यानि कि चाइना ने दु किया है और यह किया गया है फ्रम ताइवान जो कि एक नौर्थ वेस्टन प्रोविंस है और शांग्शी तो यह एक लॉंग मार्च 6 रॉकेट है जिसे लिफ्ट ऑफ किया गया था 6 नवंबर 2020 को साटलाइट के साथ जिसका वजन 70 किलोग्राम है यानि कि 150 LVS है और इससे अ इसे परिक्षं में यूस किया जाएगा जो सिस्टम स्मार्टिई बिल्ड करने में मदद करेंगे और इसके साथ-साथ डिजास्ट्र प्रिवेंशा और मिटिगेशन और इन्वरमेंटल प्रोटेक्शन में भी यह सिस्ट्म यूस् कि जाएँगी तो कुंला कि इसका मतलब यही है कि यह जो इतनी high speed data है या फिर यह जो high speed transmission speed है जो 5G से काफी जादा है यानि कि 100 times जादा है इससे कई सारे चीजें हमें advance में पता चल जाएंगी और इससे जो नए नए systems आ रहे हैं उनका सही डंग से परीक्षन किया जाएगा और इसके साथ साथ जैसे कोई भी आने वाला संकत है या disaster है उसे prevent किया जा सकेगा उसे mitigate किया जा सकेगा यानि कि अगर वो totally avoidable नहीं है तो उसका जो risk है उसे mitigate कर देंगे उसे काफी कम किया जा सकेगा और यह environmental protection में भी काफी जादा काम आएगा चलिए बढ़ते हैं तीज़े question की ओर तीज़रा सवाव स्केट के 20 वे शिखर समीलन की अध्यक्षता इनमें से किसने की है पांच option से हमारे पास तो चलिए the answer is बी व्लादमिर पुटीन रश्या के President व्लादमिर पुटीन has shared the 20th summit of SCO Council of Heads of State चलिए जानते हैं details तो जैसा कि अमने question में ही पड़ा है कि जो 20th summit है of the SCO Council of Heads of State वो हेल्ट की गई थी 10 नवंबर 2020 को वीडियो कांफरेंसिंग के माध्यम से और इस meeting की अध्यक्षता रही है to the President of the Russian Federation Mr. व्लादमिर पुटीन के पास और इसमें भारत के प्रधान मंजी शी नरेंद्र मोधी ने भी हिस्सा लिया है तो यह पहली SCO Summit है जो की virtual format में की गई है और यह तीसरी meeting है जिसमें भारत ने हिस्सा लिया है after it became a full-time member in 2017 यानि कि वर्ज 2017 में जब SCO के full-time member बन गय थे भारत उसके बाद यह तीसरी meeting है जिसमें भारत ने हिस्सा लिया है और अपने address में यानि कि जब हमारे प्रधान मंजी शी नरेंद्र मोधी address कर रहे थे SCO leaders को तब उन्होंने रश्या के President Mr. Vladimir Putin को congratulate किया है Rating Agency's Moody's Investors Service has projected India's gross domestic product forecast for calendar year 2020 to how much percent पांच option से हमारे पास तो चलिए the answer is C At minus 8.9% Rating Agency's Moody's Investors Service ने भारत की GDP को आगा है चलिए जानते हैं details तो जैसे कि हमने question में ही पड़ा है कि जो Rating Agency's है Moody's Investors Service ने उन्होंने अपनी जो Ratings है भारत की GDP को लेके वो revise की है इससे पहले उन्होंने अनुमान लगाया था कि calendar year 2020 के लिए भारत की जो GDP है वो रहेगी at minus 9.6% जो अब उन्होंने revise करके आगा है कि वो रहेगी at minus 8.9% इसके अलाबा उन्होंने वर्ष 2021 यानि कि calendar year 2021 के लिए उन्होंने आगा था कि भारत की GDP रहेगी at 8.6% जो अब उन्होंने दुबारा revise किया है कि भारत की GDP होगी at 8.1% चलिए जान लेते हैं कि बाकी सारी agencies ने भारत की GDP को किते प्रतिशत तक आगा है financial year 2021 के लिए तो NCAER ने आगा है at minus 12.6% Indian Ratings and Research ने आगा है at minus 11.8% इकरा ने आगा है at minus 11% World Bank ने आगा है भारत की GDP को at minus 9.6% ADB ने आगा है at minus 9% IMF ने आगा है at minus 10.3% RBI ने आगा है at minus 9.5% SBI ने भारत की GDP को आगा है at minus 10% और Fitch ने भारत की GDP को आगा है at minus 10.5% चलिए बढ़ते हैं आगरे question की ओर पाच बार सवाल SMEs के लिए किस bank ने Smart Hub Merchant Solutions 3.0 लांच किया है पाच options है हमारे पास तो चलिए आँसर इस D. HDFC Bank HDFC Bank ने SMEs यानि कि small और medium enterprises के लिए Smart Hub Merchant Solutions 3.0 लांच किया है चलिए जानते हैं details तो जैसे कि मैंने question में ही पढ़ा कि HDFC Bank ने हाल ही में Smart Hub Merchant Solutions 3.0 की गोशना की है 11 नवंबर को और इस solution के माधेम से जो भी merchants है और self-employed professionals हैं वो instantly अपना current account open कर सकते हैं Selling software and lending to merchants based on their banking history यानि कि smart hub 3.0 है इसमें बहुत सारे variety of features हैं जिससे चुट-चुटे जो business enterprises हैं उनका काम काफी आसान हो जाएगा इसमें digitizing खाता अवेलिबल है यानि कि अपना वुभाई खाता मेंटेन कर सकते हैं इसके अलाबा अगर उन्हें किसी भी debtor से कोई भी payment लेनी है तो उसकी reminders उन्हें मिलती रहेंगी from time to time जो भी grocery stores वाले हैं वो अपना inventory इसमें manage कर सकते हैं उसके अलाबा इसमें billing software भी उनके लिए upload हैं और सबसे अच्छी बात इसमें ये है कि कोई भी merchants वो यानि कि किसी को भी अगर उन्हें उधार देना है तो उनकी banking history के इसाब से जो merchants है वो खुड decide कर सकते हैं कि उन्हें किसे कितना का उधार देना है और उनके क्या credit score है तो चलिए जानते हैं कि इसके और की features क्या-क्या है तो सबसे अच्छा feature है कि तुरंद इसमें account खुल जाएगा और इसमें merchant setup भी available है दूसरी बात इसमें ये है कि इसमें जो payment collection के कई सारे माध्यम है जैसे कि भारत QR code यानि कि quick response code के माध्यम से payment accept होगी आधार पे available होगा UPI यानि कि unified payment interface के माध्यम से भी payments accept किये जाएंगे SMS पे credit और debit cards payment और कई सारे applications जैसे कि Pays app, Google पे भी इसमें उपलब्ध होगा क्यानि कि a variety of options है जिससे payment इसमें accept किये जा सकेंगे और ये 9 languages में उपलब्ध है और इसमें और भी बहुत सारे features है जिसे जो छोटे-छोटे enterprises है वो अपने business को और जाधा boost कर सकते है वो अपना पूरा का पूरा product catalog है वो अपने customers को SMS, email और WhatsApp के माधियम से share कर सकते हैं बेच सकते हैं इसके अलाबा वो loan के लिए apply कर सकते हैं और credit card offers को view भी कर सकते हैं और उसमें एक single dashboard रहेगा जिसमें वो अपने payments को view कर सकते हैं और उसके अलाबा वो अपने dues जो अलग-अलग locations पे हैं उसे देख सकते हैं जाच कर सकते हैं कि उनका कितना और debit कितना credit और debit available है उनके account में इसके अलाबा वो EMI कि भी सुविदा ले सकते हैं for electronic merchants, billing, etc चलिए बढ़ते हैं अंगले question की ओर चटा सवाल सरकार द्वारा स्थापित कापिटल गुद्स शेत्र के मजबूत करने के लिए 21 सदस्य अंतर मंत्री स्थरिय समिती के प्रमुख कौन है 5 options है हमारे पास तो चलिए the answer is A. Arun Goyal Arun Goyal is the head of a 21 member inter-ministerial committee जो की strengthen करेंगे capital goods sector को और जिससे सरकार ने हाल ही में गठत किया है चलिए जानते हैं details तो जैसे के बनी question में ही पढ़ा है कि मारी भारतिय सरकार ने 21 member inter-ministerial committee का गठत किया है जो की capital goods शेत्र को और ज्यादा मजबूत करेंगे और उनके intervention के माधियम से जो CG sector है यानि कि जो capital goods sector है उसे contribute करने का मौका मिलेगा more actively in the national goal of achieving a 5 trillion dollar economy and 1 trillion dollar manufacturing sector यानि कि इस committee का जो गठन किया गया है ये लोग बहुत सारे contributions करेंगे ये लोग बहुत सारे ऐसे policies, frameworks बनाएंगे हमारे capital goods sector के लिए जिससे जो भारत का टार्गेट है कि वर्च दो हजार पच्चिस तक वो एक 5 trillion dollar economy बन जाए और 1 trillion dollar manufacturing sector बन जाए उससे achieve करने में मदद मिलेगी तो ये जो 21 member committee है इसके अध्यक्ष रहेंगे अरुन गोयल जो की है सचीव of the Department of Heavy Industries और इसके अलागा काफी सारे representation रहेंगे other concerned ministers से यानि कि इस committee में बहुत सारे लोग शामिल होंगे अलग-अलग शेत्रों के ministers भी रहेंगे और इसके अध्यक्ष रहेंगे अरुन गोयल चलिए जान लेते हैं कि इस committee को बनाने का मकसद क्या है तो ये जो कमिटी है ये जो बहुत सारे issues है capital goods sectors को related उसमें ये देख रेक करेगी जिसमें शामिल है technology development mother technology development global value chains testing, skill training, global standards reciprocity issues custom duties to make this sector globally competitive to become the manufacturing hub for the world तो जैसा कि हमने पढ़ाएं यहां पर कि कई सारे चीज़े हैं जिसमें ये देख रेक करेंगी जिसमें कि हमारे capital goods sector को और ज़्यादा बूस्ट मेरे जिसमें कि हमारे technological developmental क्या हो रही है इसके अलवा हमारी जो mother technology है उसकी क्या development है global value chains क्या है क्या custom duties हम लगा रहे हैं इस शेत्र में और कैसे हम हमारी जो इंडस्ट्री है उससे और जादा globally competitive बनाए इसमें क्या policies change कर सकते हैं हम क्या rates बगर change कर सकते हैं जिससे ये दुनिया का manufacturing hub बन जाए इसके अलावा वो इस बात पर भी जोर देंगे कि कैसे इस इंडस्ट्री के लिए skill training के जरुवत है किस type के skill के जरुवत है और कैसे उन्हें training दी जाएगी इस सहीर हमसे testing हो रही है या नहीं इस सब चीजों पर ध्यान रखा जाएगा तो चड़िए एक बर revision कर लेते कि कौन-कौन सी latest committee का गठन हुआ है और उनके अध्यक्ष कौन है तो analysis of qr code के अध्यक्षे प्रोफेसर दीपक भी भाटक सेवी rejects advisory की अध्यक्षे उशा थोरट तो examine the possibility of offering surety bonds for contractors के अध्यक्षे जी शीनिवासन loan restructuring के लिए parameters बिठाने की जो committee का गठन हुआ था उसके अध्यक्षे के वी कामत business responsibility reporting के लिए जो committee बनाई गए थी उसके अध्यक्षे राजेश वर्मा एक साल का extension दिया गया था to company law committee उसके अध्यक्षे राजेश वर्मा stubble burning को रोकने के लिए पंजाब हर्याना और UP में जो की एक major cause of air pollution है इंदी डेली NCR region उसके लिए committee का गठन हुआ था जिनके अध्यक्ष है पूर्वजज M.B. लोकर चलिए बढ़ते हैं आंगले सब्सक्राइशन की और सात्वा सवाल उस पांची स्कॉर्पीन पंडूबी का नाम बताईए जो भारतिये नौ सेना द्वारा दक्षिन मुंबई के मंडगाव डॉक में लॉंच की गई है पांच ओप्शन है हमारे पास तो चलिए दा आंसर इस ई वागी वागी इस दी फि तो जैसे के मने क्वेशन में ही पढ़ा है कि मारे जो भारतिये नौ सेना है उन्होंने लॉंच किया है फिफ्ट स्कॉर्पीन सब्मेरिन जिसका नाम है वागी अड़ी मैजगान डॉक ऑफ साउथ मुंबई यह जो सब्मेरिन है यानिकि जो बंडूपी है यह कई सारे मिश सब्मेर्सी अंटि सर्फेस वारी वार्फेर मैं बहारति में बनाई बनाई जा रही है इ से डिजाइन क्या गया था by the French Navy and an energy company जिसका नाम है DCNS तो जो project 75 है of the Indian Navy उसके तहरे 6 submarines बनाए जाएंगे तो जैसे कि आप समझ सकते हैं कि जो यह submarines है यह use होती है वार में तो यह जो नई submarine बनाई गई है यारि कि जो launch की गई है यह काफी साथा capable है कई सारे missions undertake करने के लिए जिसमें से anti-submarine warfare शामिन है anti-surface warfare शामिन है mind laying भी कर सकती है intelligence gathering और area surveillance भी काफी बहतरी से कर सकती है इसके अलावा इसकी जो accuracy है वो काफी जादा अच्छी है और यह weapons वगरे भी काफी अच्छी से शूट कर सकती है अपने enemies पर तो टोटल में 6 कलवारी class submarines बनाए जाएंगे भारत द्वारा और यह उसका पांचवा हिस्सा है यानि कि वागीर इस दी फिफ्ट स्कॉर्पीन submarine और अलड़ी चार कलवारी class attack submarines बनाए गए हैं जिनका नाम है INS कारंज, INS वेला, INS वागीर और INS वगशीर तो सबसे पहले हमारे सबसे पहला जो वागीर submarine आया था वो आया था from Russia और उसे commission किया गया था in the year 1973 लेकिन उसके बाद उससे decommission कर दिया गया in the year 2007 और वागीर यह जो नाम है यह sandfish के नाम पर पढ़ा है जो कि एक deep sea predator है इंडियन ओशन में तो अबना आपको बता ही दिया है कि जो पहला वागीर आया था यानिकि सब्मेरन आया था वो commission किया गया था in the year 1973 और उसे और वो रशिया से आया था और यह जो 6 scorpion submarines बनाए गए हैं यह इंडिया में बनाए जाएंगे फ्रेंच नेवी की मदद से तो इ ग्लोबल कंपेटिटिवनेस में काफी जाधा आ गया यानिकि हमारा जो ग्लोबल फोर्स रहेगा यानिकि दुनिया पे काफी जाधा हम अच्छे position में आएंगे इन टर्म्स ऑफ दी नेवी चलिए बढ़ते आगले question की ओर आटवा सवाल बोस किया नाम निमंदलेखित में से किस व्यक्ति पर एक नई पुस्तक है जिसका राधा कृष्ण प्रकाशन द्वारा प्रकाशत किया गया है पाच आप्शन से हमारे पास चलिए आंसर एस बी संपूर्ण सिंकाल रां की उपर है यह नई किताब जिसका नाम है बोस किया ना और जिसे पब्लिश किया गया है बाई राधा कृष्ण प्रकाशन चलिए जानते हैं डीटेल्स तो आसकर अवार्ड विनर लिरिस जिनका नाम है संपूर्ण सिंग कालड़ा जिने प्रोफेशनली गुलजार के नाम से भी हम जानते हैं उनके ऊपर लिखी गई है यह किताब जिसका नाम है बोस किया आना तो इसमें कई सारे विजिबल और हिडिन टुट्स है उनके राइ तो इसके अलावा यह जो किताब है यह उनकी उपिनियन और वो दुनिया को कैसे देखना चाहते हैं वो भी देखा जा सकता है यानि कि रीडर्स को पता चल सकता है कि बेसिकली गुलजार या फिर संपूर्ण सिंग कालरा की नॉर्मल और आम जिन्दगी कैसी है इसके बारे सेशन है जो हमें गुलजार की परस्नालिटी है उससे रूबरू कराता है वो भी इस किताब में तो राजकमल प्रकाशन समू ने एक लिमिटेड गिफ्ट एडिशन लॉंच किया है जिसमें गुलजार साब का पैन है एक अट्राक्टिव नोट पैड है एक बुक मांक है और वेहिया एक चीर में आयुजित अंतर राश्य ये टेबल टेनिस महासंग मैला विश्व कब 2020 का खिताब इन में से किसने जीता है आच ओप्शन से हमारे पास तो चलिए आंसर इस ए चैनमेंग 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 तो दुनिया की नमबर वन चैनमेंग ने हराया है चाइनीज कंपेट्रियेट सुन इंचा को और उसके साथ उन्होंने अपना मेड़न इंटरनाशनल टेबल टेनिस फेडरेशन विमन्स वर्ल्ड कप टेबल टेनिस टाइटन जीता है जो की हुआ था इन वेहिया चाइना तो यह 2020 का जो ITTF विमन्स वर्ल्ड कप था यह उसका 24वा एडिशन था और यह खेला जा रहा है सिंस दे यह 1926 यानि कि ITTF सॉरी मारे गरत बिता रहे हैं आपर तो ITTF की खोज हुई थी इन दे यह 1926 और इसके जो हैड़कोर्टर्स है वो है लौजान स्विजिलेंग चलिए बढ़ते हैं दस्वे क्वेशन की ओर दस्वा सवाल लोग सेवा प्रसारण दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है पांच आप्शन से हमारे पास तो चलिए आंसर इस सी 12th November 12th November को हर साल पब्लिक सर्वस ब्रोड कास्टिंग दे सेलिडरेट किया जाता है जैसे के मिने क्वेशन में ही पड़ा है कि पब्लिक सर्वस ब्रोड कास्टिंग दे सेलिडरेट किया जाता है 12 November को every year तो इस दिन को मनाने का मकसद यही है कि यह पहली और आखरी बार है जो हमारे फादर आफ दी नेशन यानि कि महात्मा गांदी ने विजिट किया था to the studio of All India Radio in Delhi in the year 1947 चलिए with this week up to the ends of today's class I hope आपको यह वीडियो पसंद आया हो अगर यह वीडियो पसंद आया तो इससे लाइक कीजे अपने दोस्तों के साथ शेर कीजे और हमारे चैनल Ambitious Baba को सब्सक्राइब जरूर कीजे इसके लावा कोई भी शिकायत हो कोई suggestions हो तो में नीचे comment करके जरूर बताईएगा thank you friends that's all for today and have a great day